india के बिना ही 15 देश साइन कर लेंगे। ये 15 देश हैं ऑफकोर्स चाइना, ASEAN के 10 देश, उसके अलावा साउथ कोरिया, जापान और ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड। Now India के सामने ऑप्शन थी कि ये जो फ्री Trade एग्रीमेंट है ये हम ज्वाइन कर लेते, मगर हमें ये बात एक्सेप्ट करनी होगी, कड़वा सत्य ये है कि हमें डर था कि हमारे product China, Australia, ASEAN market में कम बिकेंगे और इनके प्रोडक्ट हमारी मार्केट में बहुत ज़्यादा बिकने स्टार्ट हो जाएंगे अगर हम अपनी मार्केट का एक्सेस ओपन कर देते हैं इस नए फ्री Trade एग्रीमेंट के अंडर, तो हमें लॉस ना हो जाए, इस डर से हमने RCEP को ज्वाइन नहीं किया। अब यहाँ पे मैं कहूँगा रॉबर्ट फ्रॉस्ट की एक बहुत ही फेमस पोएम है the road not taken, ये काफ़ी हद तक याद आती है कि काफ़ी बार ज़िंदगी में आपके सामने दो रास्ते होते हैं और फिर काफ़ी बार सोचा जाता है कि जो रास्ता आपने नहीं चुना था उस वक्त, अगर वो चुना होता तो आज आप कहाँ होते। मगर खैर india के बिना अब RCEP sign हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख पाएंगे आर्टिकल है the Japan times का, Asian leaders plan to strike RCEP trade deal without India. और ये एक और आर्टिकल है, चाइना और 14 other nations to sign world's biggest free trade deal. तो डिस्कस करते हैं इस टॉपिक के बारे में, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा, a lot to know, a lot to discuss as always. But before we begin मैं आपको ये बता दूं कि अगर UPSC 2021 की तैयारी प्रॉपरली करना चाहते हैं, एक जेन्युइन अटेम्प्ट देना चाहते हैं आप, तो परचेज करिए Unacademy का UPSC course. Unacademy की वेबसाइट पर जाओ या फिर ऐप डाउनलोड करो, क्लिक ऑन गेट Subscription और यहाँ पे ऑप्शन आएगी प्लस आइकॉनिक कोर्स। पूरा सिलेबस दोनों कोर्सेज में कवर होता है, लाइव क्लासेस मिलेंगी आपको, क्वेश्चंस पूछ सकते हो, PDF मिलेगी। मगर आइकॉनिक कोर्स में आपको मिलता है personal coach, mains question answer practice, और जो आइकॉनिक कोर्स है it is heavily in demand. इसके प्राइसेस भी बहुत ही जल्द बढ़ जाएंगे और अभी जो यहाँ पे आपको प्राइस दिख रहा है 69,500, ये पे करने की आवश्यकता नहीं है। सीधा यहाँ पे कोड डालिए PD10 and you will get flat 10% off. आप ऑलमोस्ट 7,000 रुपीज बचा सकते हैं इस कोर्स में। सो जब तक ये आइकॉनिक कोर्स सस्ता है मैं आपको कहूंगा परचेज it, बाद में मुझे पता नहीं है कि ये कितना महंगा होने वाला है। Now since यहाँ पे हम बात कर रहे हैं फ्री Trade एग्रीमेंट्स की, एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा कि जो साफ्टा है, मतलब कि South Asian free trade agreement, इसमें कौन सा देश नहीं आता? आपकी ऑप्शंस हैं मालदीव्स, अफगानिस्तान, भूटान, म्यांमार। नीचे कमेंट सेक्शन में आंसर करो, सही आंसर मैं प्रोवाइड करूंगा आपको वीडियो के एंड में। सो RCEP बहुत ही जल्द हो सकता है कि आप जब वीडियो देख रहे हो इन the future ये ऑलरेडी रियलिटी बन चुका हो। ये 15 कंट्रीज़ का एक फ्री Trade एग्रीमेंट है और इसके बारे में बात चल रही है 2013 से। कोशिश यहाँ पर यह थी कि ये 15 कंट्रीज़ का ना होकर एक 16 कंट्रीज़ का फ्री Trade एग्रीमेंट हो और india भी यहाँ पर शामिल हो, मगर india ने यहाँ पे पुल आउट कर लिया। india ने यहाँ पर कहा कि हमारे हित में नहीं है कि हम अपनी मार्केट का एक्सेस ओपन करें इन सब 15 कंट्रीज़ के लिए। मगर आप अगर एक दूसरे एंगल से देखें तो ये फ्री Trade एग्रीमेंट हिस्टोरिक है। ये पहली बार है जब जापान एक open free trade network sign करेगा जहां पर चाइना और साउथ कोरिया दोनों शामिल हैं। और इस एग्रीमेंट को साइन करने की जो टाइमिंग है ये भी बहुत ही इंटरेस्टिंग है। जैसे ही ये बात तय हो गई कि डोनाल्ड ट्रंप यूएस के प्रेसिडेंट नहीं रहेंगे और जो बाइडन पावर में आएंगे, अपने आप सारी कंट्रीज ने within a few days decide कर लिया कि अब टाइम आ चुका है कि ये फ्री Trade agreement चाइना के साथ साइन कर लो। अब यहाँ पे आप सोच कर देखिए, इस एग्रीमेंट के अंडर जापान और ऑस्ट्रेलिया दो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वाड कंट्रीज अपनी मार्केट का एक बहुत ही बड़ा एक्सेस ओपन करेगी चाइना के लिए, और सिमिलरली चाइना भी अपनी मार्केट इनके लिए ओपन करेगा। करीब 90% टैरिफ कम किए जाएंगे, तो इन the future जो इकोनॉमिक इंटरेस्ट हैं चाइना, जापान, ऑस्ट्रेलिया के, ये बहुत ही ज़्यादा जुड़ने वाले हैं। नाउ यहाँ पर देखो, जो बाइडन का रोल ये है कि जो बाइडन ने ओपनली ये कहा है कि मैं trade war खत्म कर दूंगा, जो चाइना पे टैरिफ है ये मैं रिमूव कर दूंगा। तो उसके बाद बहुत से जो आसपास के देश हैं वो रीअश्योर्ड महसूस कर रहे हैं कि यूएस चाइना के रिलेशंस काफ़ी हद तक नॉर्मल होने वाले हैं इन the near future. अगर ट्रंप प्रेसिडेंट रहते तो वो लगातार टैरिफ बढ़ाते रहते और ऐसे सिनेरियो में RCEP को साइन करना काफ़ी डेंजरस होता। इसलिए जब तक ट्रंप थे तो सारे कंट्रीज ने RCEP की जो साइनिंग थी ये काफ़ी हद तक डिले करी। नाउ साथ ही साथ मैं ये भी मेंशन कर दूं कि अब एक पॉसिबिलिटी है कि इन the future US खुद का एक फ्री Trade agreement प्रमोट करे इन एशिया और एशिया पैसिफिक। इसका नाम है ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप TPP। इसका आइडिया सामने आया था अंडर बराक ओबामा और बहुत सी कंट्रीज ने इनिशियली इसको साइन किया, जैसे कि Australia, Brunei, Canada, Chile, Japan, Malaysia, Mexico, New Zealand, Peru, Singapore, Vietnam और यूएसए खुद। मगर डोनाल्ड ट्रंप जब पावर में आए तो उन्होंने ये कहा कि मैं नहीं चाहता कि यूएस मार्केट का एक्सेस ओपन हो इन सब कंट्रीज के लिए, और इन्होंने यूएस को पुल आउट कर दिया फ्रॉम ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप। तो हो सकता है कि जब जो बाइडन वापस पावर में आए तो ये वापस प्रमोट करें ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप को और इसमें और कंट्रीज को भी इंक्लूड करें। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है कि ऑलराइट, सो RCEP एक ह्यूज फ्री Trade agreement है, मगर india के मेन इश्यूज क्या थे RCEP को लेकर, हमने इसे साइन क्यों नहीं किया? देखिए, RCEP के अंडर प्रपोजल ये था कि अगर मान लो कल को कोई कंपनी है ये चाइना में कार बनाती है, या फिर कोई कंपनी है जो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स बनाती है ऑस्ट्रेलिया में या फिर न्यूजीलैंड में, या फिर जो डेयरी कंपनीज हैं ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड की, ये सब बहुत ज़्यादा कम टैरिफ के साथ इंडियन मार्केट्स में अपने प्रोडक्ट्स बेच पाती। तो इसका मतलब ये होता कि इंडियन सुपरमार्केट में जो हमारी ई कॉमर्स वेबसाइट है वहाँ पे आप ऑस्ट्रेलियन मिल्क, न्यूजीलैंड का milk, East Asian spices, oils, इनके बहुत सारे प्रोडक्ट्स ये सब परचेज कर पाते। Now although India को यहाँ पे अपॉर्चुनिटी मिलती कि india भी जो अपने प्रोडक्ट्स हैं ये बेच पाए जापान में, चाइना में, ऑस्ट्रेलिया में, मगर कहीं ना कहीं भारत सरकार को इतना फेथ था नहीं कि इंडियन प्रोडक्ट्स इन सब कंट्रीज़ में उतने बिक पाएंगे जितने इनके प्रोडक्ट india में बिकेंगे। तो इस फियर को लेकर india ने कुछ शर्तें रखी RCEP को ज्वाइन करने से पहले।
india ने पहले तो ये कहा कि ठीक है, आप लोग चाहते हैं कि टैरिफ कम हो। टैरिफ का मतलब ये है कि अगर मान लो एक साबुन है, ये मैन्युफैक्चर होता है सिंगापुर में, साबुन का प्राइस है इंडियन रुपीस में 100 रुपये, तो जब ये साबुन india में शिप किया जाएगा और india में बेचा जाएगा तो इंडियन गवर्नमेंट उस पर लगाएगी टैरिफ, और टैरिफ्स और इंपोर्ट ड्यूटी सब मिलाकर इंडियन पब्लिक को ये साबुन मिलेगा करीब 180 या 170 के आसपास का। सो RCEP में ये लिखा था कि जो ये टैरिफ है ये काफ़ी हद तक कम कर दिए जाएंगे। india ने कहा कि ठीक है, हम टैरिफ कम करने को तैयार हैं, मगर जो बेस ईयर होगा टैरिफ को कम करने का ये 2013 नहीं होगा, it will be 2019। इसका मतलब ये है कि india ने जो भी टैरिफ इंक्रीज करने स्टार्ट किए थे 2013 से लेकर 2019 तक, ये यहाँ पे काउंट किए जाएंगे। 2019 के बाद जो भी टैरिफ लगाए गए हैं उस पर india कटौती करेगा 80%, 90% या फिर जो भी आपस में एग्रीमेंट होता है। कंट्रीज ने इस बात को लेकर एग्री नहीं किया। कंट्रीज ने कहा कि जो भी टैरिफ लगाए गए हैं फ्रॉम 2013 इसे बेस ईयर मान के हम रिडक्शन करेंगे टैरिफ में, और टैरिफ कितने कम होंगे इसको लेकर विवाद था। कई कंट्रीज हैं जैसे कि ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, इन्होंने ये कहा कि हम अपने टैरिफ 92%, 93% कम कर देंगे। india का प्रपोजल ये था कि हम अपने टैरिफ कम करेंगे 78% और उसके बाद धीरे धीरे टैरिफ और कम करेंगे आने वाले 20 साल में। इस बात को लेकर भी बहुत सारी कंट्रीज ने india की बात नहीं मानी। फिर india का यहाँ पे एक प्रपोजल था ऑटो ट्रिगर, मतलब कि अगर मान लो चाइना ने किसी साल बहुत सारा स्टील मैन्युफैक्चर कर लिया और लगातार इनकी कंपनीज india में स्टील बेच रही है, india में ऑलमोस्ट स्टील डंप कर रही है सस्ते प्राइस पर, तो इससे नुकसान होगा india के डोमेस्टिक स्टील मैन्युफैक्चरर्स को, जैसे कि टाटा स्टील, जिंदल स्टील। तो ये नुकसान रोकने के लिए एक सिस्टम india ने प्रपोज किया ऑटो ट्रिगर, कि अगर लगातार डंपिंग हो रही है तो उस वक्त कंट्री को हक है कि वो इंपोर्ट रोक दे उस पर्टिकुलर आइटम का। मगर इस इशू को लेकर सहमति नहीं बन पाई विद इन the RCEP। फिर india का एक और प्रपोजल था रूल्स ऑफ ओरिजिन का, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब मान लो कि चाइना ने बहुत सारा स्टील मैन्युफैक्चर कर लिया, ये लगातार india में सस्ते दाम में अपना स्टील भेज रहे हैं और ऑलमोस्ट डंप कर रहे हैं यहाँ पे स्टील। india ने किसी तरीके से अभी के लिए चाइना से ये स्टील इंपोर्ट करना बंद कर दिया, मगर प्रॉब्लम ये है कि जो RCEP है इसमें ये सब कंट्रीज आती हैं, तो चाइना को बस ये करना है चाइनीज कंपनीज को कि अपना स्टील पहले भेजना है म्यांमार में या फिर थाईलैंड में, और थाईलैंड के थ्रू ये जो स्टील है ये आ जाएगा इंडियन मार्केट में। तो india ने यहाँ पर यह कहा कि कंट्री ऑफ ओरिजिन इसके प्रॉपर रूल्स होने चाहिए ताकि जो सेम आइटम है ये बाकी कंट्रीज के थ्रू इंडियन मार्केट में बार बार ना आ जाए। मगर इस इशू को लेकर भी सहमति बन नहीं पाई। फिर india का एक और ऑब्जेक्शन था रैचेट ऑब्लिगेशन को लेकर। यहाँ पे यह लिखा है कि एक बार एक कंट्री ने अपने टैरिफ हटा दिए तो वापस वो कंट्री टैरिफ इंक्रीज नहीं कर पाएगी। india ने कहा कि हम इससे एग्री नहीं करते, कंट्री को हक होना चाहिए कि एक्सट्रीम सर्कमस्टांसेस में अगर Trade में काफ़ी लॉस हो रहा है तो वो टैरिफ इंक्रीज भी कर सकते हैं। तो ऑब्वियसली यहाँ पर भी जो मतभेद है RCEP को लेकर ये काफ़ी बढ़ गए। फिर india की कई और रिक्वेस्ट थी, जैसे कि india ये चाहता था कि ठीक है अगर गुड्स की फ्री मूवमेंट होगी तो सर्विस की भी फ्री मूवमेंट होगी, मतलब कि india के जो प्रोफेशनल्स हैं, डॉक्टर्स, IT के लोग, ये चाइना जा सकते हैं, जापान जा सकते हैं, they can go to Australia, और वहाँ पे जो वर्क वीज़ा है बहुत ही आसानी से मिलेगा। और जो डेटा है यहाँ पर, क्योंकि बहुत सी कंट्रीज इस RCEP के अंडर इन्वेस्ट करेगी इन वेरियस कंट्रीज, तो डेटा यहाँ पे स्टोर कहाँ पे किया जाएगा, इसको लेकर india चाहता था कि प्रॉपर लॉ हो और हर कंट्री का डेटा उसी कंट्री में स्टोर हो, एटलीस्ट जो इंडियंस का डेटा है ये india में ही स्टोर हो। सो इन सब इश्यूज को लेकर काफ़ी मतभेद थे और इन दी एंड india ने डिसाइड किया कि हम लोग RCEP को ज्वाइन नहीं करेंगे। अब इस निर्णय के पीछे एक रीज़न ये भी है कि इन the past जो हमने फ्री Trade agreement साइन किए हैं, फॉर एग्जाम्पल ASEAN के साथ, साउथ कोरिया के साथ, जापान के साथ, जब भी ये Trade agreement साइन हुए हैं उसके बाद हमारा जो इम्पोर्ट है उन कंट्रीज़ के साथ ये बढ़ गया और एक्सपोर्ट धीरे धीरे कम होता गया। तो फ्री Trade agreement में हमेशा india को नुकसान हुआ है और डर ये था कि अगर जो ये बड़ा फ्री Trade agreement है ये साइन कर लेते हैं तो हमारी जो कंपनीज है, इंडियन कंपनीज, ये सर्वाइव कैसे करेंगी। और इस इशू को लेकर नीति आयोग ने एक प्रॉपर डॉक्यूमेंट पब्लिश किया था। यहाँ पे आप देख पाएंगे a note on free trade agreements and their cost. इसमें इन्होंने बताया है कि किस तरीके से हमारे इंपोर्ट बढ़े हैं, एक्सपोर्ट कम हुए हैं after signing the free trade agreement. यहाँ पे आप देखेंगे India trade with ASEAN 2010 में साइन हुआ FTA। उसके बाद आप देखोगे हमारे जो एक्सपोर्ट्स हैं ये लगातार कम होते गए और जो इंपोर्ट्स हैं ये लगातार बढ़ते गए। जापान के साथ सेम कहानी है, 2011 में साइन हुआ FTA, जो जापान से हमारे इंपोर्ट्स हैं ये सीधा बढ़ते गए, जो एक्सपोर्ट्स हैं जापान को ये काफ़ी हद तक कम हो गए। श्रीलंका के साथ भी यही हुआ, श्रीलंका के साथ हमने FTA sign किया था 2001 में। उसके अलावा साउथ कोरिया के साथ हमने साइन किया था FTA 2010 में। यहाँ पे भी आप अगर देखो तो इम्पोर्ट बहुत ज़्यादा बढ़ गए और एक्सपोर्ट काफ़ी हद तक कम है ना। इसका रीज़न क्या है, हम लोग बाकी कंट्रीज़ में अपना सामान क्यों नहीं बेच पा रहे और वो लोग अपना सामान हमारी कंट्री में क्यों बेच पा रहे हैं? देखिए, ये एक बहुत ही बड़ा क्वेश्चन है और बहुत ही सीरियस क्वेश्चन है और सरकार को कहीं ना कहीं इंडस्ट्रियलिस्ट के साथ, जो हमारे बिजनेसमैन हैं, उनके साथ बैठकर डिस्कस करना होगा कि हमारे यहाँ इश्यूज़ क्या हैं। और I am sure उस डिस्कशन में काफ़ी यहाँ पर पॉइंट्स निकलेंगे, मगर कुछ पॉइंट्स तो हमारे सामने ही हैं, काफ़ी हद तक ऑब्वियस है। एक है क्वालिटी कंट्रोल। india में क्वालिटी कंट्रोल को लेकर उस लेवल का मैकेनिज्म नहीं है जैसा मैकेनिज्म आपको मिलेगा चाइना में, जापान में। इंडियन कंपनीज को हमेशा भारत सरकार ने काफ़ी हद तक शेल्टर करके रखा है, कभी इनको ज़्यादा कम्पीट करना ही नहीं पड़ा। आप अगर सोच कर देखें तो जब से india आज़ाद हुआ है हमने एक बहुत ही ज़्यादा प्रोटेक्शनिस्ट एक पॉलिसी अपनाई है और अमेरिकन कंपनीज, जापानीज़ कंपनी से हमारी जो स्टील कंपनीज़ हैं, जो ऑटोमोबाइल कंपनीज़ हैं, इन सबको बचा के रखा है। अब ये निर्णय ठीक था गलत था इसके बारे में हम कह नहीं सकते। हो सकता है कि अगर हम उनको कंपटीशन से एक्सपोज करते तो वो खुद इवॉल्व होते, वो खुद नए रास्ते ढूंढते और अपने प्रोडक्ट्स वो सेल करते। तो ये एक बहुत ही बड़ा निर्णय है और इन दी एंड india को यहाँ पे सोचना होगा कि हम अपने प्रोडक्ट्स की जो रेपुटेशन है ये इंडियन मार्केट और बाहर की मार्केट में कैसे इंप्रूव करें। और इसका पहला स्टेप तो यही है कि हम एटलीस्ट इंडियन मार्केट में तो इंश्योर करें इस प्रोटेक्टिव एनवायरनमेंट में ज़्यादातर जो प्रोडक्ट्स बिकते हैं ये इंडियन ही हों, और उसके बाद हम सोच पाएंगे कि हम ASEAN, ऑस्ट्रेलिया और इवन चाइना के साथ एक दिन कम्पीट करें रिगार्डिंग एक्सपोर्ट्स। सो वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे, which of the following country is not part of SAFTA, South Asian Free Trade Area. सही आंसर बी बिल्कुल भी नहीं है, सही आंसर है डी, म्यांमार। यहाँ पे आप अगर देखेंगे 2004 में South Asian Free Trade Area बना था। कोशिश ये थी कि सार्क कंट्रीज़ में Trade बढ़ेगा, टैरिफ कम होंगे, अनफॉर्चुनेटली असफल रहे। india पाकिस्तान की जो राइवलरी है, कुछ और जो इश्यूज़ हैं रीजन में, उसकी वजह से कभी भी हम यहाँ पे एक proper free trade area establish नहीं कर पाए। मगर फिर भी फॉर एग्जाम पर्सपेक्टिव आपको बताना चाहिए कि साफ्टा के जो मेंबर कंट्रीज़ हैं ये अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, india, मालदीव्स, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका। सो इसी नोट के साथ वीडियो करते हैं ख़त्म। उम्मीद करता हूँ काफ़ी कुछ आपको जानने को मिला होगा। Thank you for listening and as always God bless you all.